नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके ही channel में और मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Gaadi Start. तो guys finally Royal Enfield Hunter 350 की जो स्पेसिफिकेशन है वो लीक्स हो चुके हैं और इस बाइक में गाइस आपको क्या पावर मिलती है, क्या टॉर्क मिलती है और कितनी कंपनी इस बाइक की Mileage और Top Speed क्लेम कर रही है, उसके बारे में गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं। तो अभी हाल ही में रॉयल इनफील्ड के सीईओ ने इस बाइक की डिटेल स्पेसिफिकेशन को शेयर किया है, जिसके बारे में मैं आपके साथ आज इस वीडियो में बात करने वाला हूं। तो गाइज अगर आप इस channel के ऊपर नए हैं और अभी तक आपने channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइज मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलेगा। तो चले गाइज अब बिना आपका समय गवाए वीडियो करते हैं जल्दी से शुरू। तो यहाँ पर गाइज आपने इस बाइक की लुक्स तो देख ही लिए हैं, तो बात करते हैं इस बाइक के इंजन के बारे में। तो आपको उस बाइक के अंदर 349 सीसी single cylinder 4 stroke 2 valve air and oil cooled BS6 engine देखने को मिलेगा और ये जो इंजन है वो 20.2 bhp की पावर प्रोड्यूस करेगा, वो भी 6100 आरपीएम पर। और ये वाली जो बाइक है वो 27 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करेगी, वो भी 4000 आरपीएम पर। और यहाँ पर आपको उस बाइक के अंदर 5 स्पीड गियरबॉक्स देखने को मिलेगा और यहाँ पर कंपनी क्लेम कर रही है कि ये वाली जो बाइक है वो आपको आसानी से 36.2 किलोमीटर पर लीटर की Mileage जो है वो प्रोवाइड कर देगी। और वहीं गाइस अगर बात करें इस बाइक की Top Speed के बारे में तो इस बाइक की 114 किलोमीटर पर आवर की मैक्सिमम Top Speed है। और ये गाइस Top Speed तब कैलकुलेट की गई थी जब ये बाइक 7000 आरपीएम पर थी। वहीं गाइस अगर बात करें इस बाइक के colours के बारे में तो अभी ये जो बाइक है वो आपको छह अलग अलग colours में देखने को मिलेगी। और जैसे कि अभी हाल ही में रॉयल इनफील्ड ने ये कंफर्म किया था कि उनकी जो अपकमिंग hunter 350 है वो आपको दो अलग अलग वेरिएंट में देखने को मिलेगी। एक वेरिएंट है गाइस retro, यहाँ पर आपको उस बाइक के retro वेरिएंट में इस बाइक के तीन कलर देखने को मिलेंगे, जिसमें से पहला है रेबल ब्लू, सेकंड है रेबल रेड और थर्ड है रेबल ब्लैक। वहीं गाइस अगर बात करें इस बाइक के सेकंड वेरिएंट के बारे में जिसका नाम है hunter 350 metro, और यहाँ पर ये वाला जो वेरिएंट है वो आपको अगेन तीन कलर में देखने को मिलेगा, जिसमें से पहला है डैपर ऐश, सेकंड है डैपर व्हाइट और थर्ड है डैपर ग्रे। यहाँ पर आप गाइस अगर बात करें इस बाइक के फ्रेम के बारे में तो इस बाइक का जो फ्रेम है वो आपको देखने को मिलेगा twin down tube spin frame design के ऊपर। और यहाँ पर आपको उस बाइक के फ्रंट में देखने को मिलेंगे टेलीस्कोपिक फॉक सस्पेंशन, जिनकी रोड का डायमीटर रहेगा 41 mm का। वहीं गाइस अगर बात करें इस बाइक के रियर सस्पेंशन सेटअप के बारे में तो आपको उस बाइक के रियर में 6 step adjustable twin shock absorber देखने को मिलेंगे। यहाँ पर गाइस अगर बात करें इस बाइक के ब्रेक सेटअप के बारे में तो आपको उस बाइक के फ्रंट में देखने को मिलेगी 300 mm की डिस्क ब्रेक और आपको उस बाइक के रियर में देखने को मिलेगी 270 mm की डिस्क ब्रेक। और यहाँ पर गाइस आपको ये वाली जो बाइक है वो आपको बोथ सिंगल चैनल एबीएस और ड्यूल चैनल एबीएस में देखने को मिलेगी। यहाँ पर बात करें इस बाइक के टायर साइज के बारे में तो आपको उस बाइक के फ्रंट और रियर में 17 इंचेस के व्हील देखने को मिलेंगे। यहाँ पर जो फ्रंट व्हील की विड्थ है वो आपको देखने को मिलेगी 110 mm की और जो रेयर टायर की विड्थ है, वो गाइस आपको 140 mm की देखने को मिलेगी। इसके अलावा बात करें इस बाइक के फ्यूल टैंक के बारे में तो आपको उस बाइक के अंदर 13 लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिलेगा और 181 केजी का इस बाइक का हमें कर्व वेट देखने को मिलने वाला है। बाकी गाइस अगर बात करें इस बाइक के डायमेंशन के बारे में तो इस बाइक की 800 mm की सीट हाइट हमें देखने को मिलेगी और यहाँ पर 150 mm की हमें ग्राउंड क्लियरेंस इस बाइक की देखने को मिलेगी। और यहाँ पर बात करें व्हील बेस के बारे में तो इस बाइक का 1370 mm का हमें व्हील बेस भी देखने को मिलने वाला है। बाकी गाइस आपको इस बाइक की ओवरऑल लुक कैसी लग रही है, ये ज़रूर आप हमारे साथ comment में शेयर कीजिएगा। और गाइस अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए गाइस अब आपसे बहुत ही जल्द मुलाकात होगी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। आपका दिन शुभ रहे।